आपका स्वागत है Crown Dish में। मीठा तो सभी को पसंद होता है तो आज हम baklava बनाएँगे, जो कि middle East की एक फ़ेमस डेज़र्ट है और खाने में बहुत क्रंची होता है। तो 250 ग्राम मैदा में 4tbsp Oil या घी ऐड करेंगे, 1 4tbsp नमक डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर 1 pinch of baking powder add करेंगे और थोड़ा सा दूध डालकर उसे मिला लेंगे। ध्यान रहे दूध गर्म नहीं होना चाहिए। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हम उसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। फिर उसे तकरीबन 20 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। वन बॉल में 2 tablespoon corn starch, 2 tablespoon मैदा डालकर एक मिश्रण तैयार कर लेंगे। 20 मिनट बाद डो को किचन काउंटर पर निकालेंगे और उसे ऐसे मसलेंगे। देखिए इसका टेक्सचर स्मूथ हो गया है। पहले इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। उसके बाद इसकी छोटी-छोटी लोया काट लेंगे। मैं इसके 12 एक समान पेड़े तैयार कर रही हूँ। फिर उसे उठाएँगे और ऐसे स्मूथ कर लेंगे। उसके बाद उसको बेलेंगे। मैं यहाँ सबको पूड़ी के साइज का बेल के तैयार कर लूँगी। उसके बाद ऐसे ही दूसरे को भी हमें बेल लेना है। जब सब बेल जाए तो एक लेना है पूड़ी, उसके ऊपर वो आटा डालना है, फिर उसके ऊपर दूसरा रखना है और फिर थोड़ा सा आटा ऐसे डस्ट करेंगे। ऐसे ही करते मैं चार पूड़ी को एक साथ ला रही हूँ। सबको एक साथ ले आएँगे और उसे बेलेंगे। ऐसा करना ज़रूरी है क्योंकि हमें इसे एक पतला बेलना है। ऐसे ही इसे हम ऐसे बेलेंगे और ऐसे थोड़ा-थोड़ा इसमें आटा डस्ट करेंगे ताकि ये चिपके नहीं, और ऐसे पलटते हुए बेलेंगे, नहीं तो एक साइड का छोटा और बड़ा, एक तरफ का छोटा एक तरफ का बड़ा रह जाएगा। ऐसे ही बेलेंगे और उस पाउडर को डस्ट करेंगे जैसा कि वीडियो में दिखा रही हूँ। अगर आप बीच-बीच में आटा नहीं लगाएँगे तो बाद में निकालने में बहुत मुश्किल होगी, ऐसा करना ज़रूरी है। और ऐसे ही करते करते हम इसे बेल लेंगे और एक पतली सी शीट तैयार कर लेंगे। देखिए अब ये कितना मतलब पतला होने लगा है धीरे धीरे। जब ये पूरा ऐसे बेल लें, बार ऐसे थोड़ा थोड़ा पाउडर डस्ट करेंगे और इसे बेल लेंगे। देखिए अब ये बड़ा हो गया और देखिए कितना पतला शीट बन के रेडी हुआ है, बिल्कुल हाथ आर पार दिख रहा है।
अब 200 ग्राम पिस्ता लेंगे और उसे चर्न कर लेंगे। आप चाहें तो फाइनली चॉप भी कर सकते हैं। फिर हमें जिस भी बर्तन में उसे बेक करना है, उसे घी या बटर से ग्रीस कर लेंगे। फिर ऐसे एक शीट रखेंगे, फिर उसके ऊपर दूसरी और फिर उसके ऊपर ऐसे तीसरी शीट रखेंगे। उसके बाद जो हमने पिस्ता को ये किया था, उसे हम ऐसे एक लेयर लगा देंगे बराबर अच्छे से। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी लेयरिंग कर सकते हैं। फिर ऐसे दोबारा एक शीट रखेंगे और जो साइड से हमने कट किया था उसे भी इसमें ऐसे डाल देंगे बीच में। फिर उसके ऊपर एक और शीट रखेंगे। वैसे तो baklava अलग अलग तरीक़ों से बनता है, बादाम से, काजू से, अखरोट से। आपके पास जो भी dry fruits अवेलेबल हो आप उससे बना सकते हैं। आप ऐसे ही इसकी लेयरिंग कर लें, एक के ऊपर एक शीट रखते हुए अच्छे से। मैंने बारह शीट्स तैयार किए थे तो तीन तीन करके चार बार और तीन बार पिस्ता की लेयर लगाई हूँ। ऐसे ही लेयरिंग कर लेंगे। उसके बाद ओवन को 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पर रख देंगे। जब ये पूरा रेडी हो जाए तो इसे ऐसे कट कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से कट जाएगा क्योंकि डो सॉफ्ट था। आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी साइज का काटना चाहते हैं आप इसे कट कर सकते हैं। फिर हम इसे ऐसे पूरा काट लेंगे। फिर हाफ कटोरी घी लेंगे और इसे चारों तरफ डालेंगे। आप चाहें तो घी या Oil मिक्स करके या बटर बटर या Oil मिक्स करके भी डाल सकते हैं। वैसे तो घी से मिठाई का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसीलिए मैं इसमें घी डाल रही हूँ। ऐसे कोने कोने तक डालेंगे ताकि ये अच्छे से बेक हो। उसके बाद इसे बेक होने के लिए रखेंगे। मैं इसे ऐसे मिडिल रैक में बेक होने के लिए रख रही हूँ। इसे लगभग पचास मिनट लग जाते हैं बेक होने में। तो सबसे पहले मैं इसे ट्वेंटी मिनट्स के लिए 220 डिग्री सेल्सियस पर बेक कर लूँगी और फिर नेक्स्ट थर्टी मिनट 180 डिग्री सेल्सियस पर अच्छे से नाइस गोल्डन ब्राउन होने तक बेक कर लेंगे। फिर शुगर सिरप रेडी करेंगे। उसके लिए वन कप शुगर में वन टेबलस्पून लेमन और वन चौथाई कप पानी डालकर उसे घुलने तक पका लेंगे। ध्यान रहे चाशनी गाढ़ा बनकर रेडी होना चाहिए। जब baklava बेक हो जाए तो बिल्कुल गर्म निकालेंगे और रूम टेम्परेचर की चाशनी उसके ऊपर डालेंगे। ऐसे चारों तरफ डालेंगे ताकि ये अंदर तक लेयर में घुसे। फिर उसे दो तीन घंटे के लिए रख देंगे।
और ऐसे दुल्हन की तरह जो पिस्ता बचा कर रखा था, उससे ऐसे सजा देंगे, बिल्कुल दुल्हन की तरह। And then enjoy this beautiful and crunchiest baklava. Look at the layers, कितना अच्छा लेयर दिख रहा है और ये उतना ही क्रंची बनकर रेडी हुआ है। So do like, share and subscribe Crown Dish. और ज़रूर बताइए कि आप और कौन सी डिश की रेसिपी जानना चाहते हैं और दोबारा ज़रूर आइएगा।